बच्चो रिण पत्रों के लेखांकन के दौरान आपने देखा कि किस प्रकार कम्पनी अपनी अत्रिक्त आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए यानि कि जब उसको पूरा करने के लिए रिण पत्रों का निर्गमन करती है जिस प्रकार रिण पत्रों का निर्गमन किया जाता है यानि रिण लिया जाता है रिण पत्रों के आधार पर वैसे ही उनका शोधन यानि की भुकतान भी किया जाता है तो इस अध्याय में हम देखेंगे रिण पत्रों का शोधन यानि की रिण पत्रों का भुकतान अब अगर बात करें रिण पत्रों के शोधन की तो इसके अर्थ को हम जाने तो कुल मिलाकर ये वही स्थिती है जबकि एक रिण दाता को कमपनी रिण को वापस कर देती है उससे लिए गए पैसे को वो उसको वापस कर देती है सीधी सीधी शब्दों में तो जब ये पूरी प्रक्रिय रिण पत्रों के माध्यम से होती है यानि की कंपनी ने रिण पत्रों के अधार पर रिण लिया था ओर नब रिण सबसे पहले देखा जाता है कि रिण पत्र के शोधन का समय क्या है रिण पत्रों के शोधन के लिए या तो एक निश्चित अवधी जो नरधारित की गई है उस अवधी की समापती पर शोधन होता है और या उस अवधी की समापती के पूरव ही शोधन हो जाता है हमने पिछले ध्यायों में देखा था कि कमपनी के कुछ अपने पाशत सीमा नियम पाशत अंतर नियम होते हैं जिन में आंश पत्र और रिंपत्रों से सम्बंदित सभी जो नियम कानून होते हैं वो बता दिये जाते हैं तो अंतर नियमों के विवस्था क्या दिन रिण पत्रों का शोधन होता है जब भी कमपनी रिण पत्र निर्गमित करती है तो उसमें अवधी निर्धारित कर देती है उस अवधी की समाप्ती पर रिण पत्र का शोधन होगा ऐसा माना जाता है कई बार ऐसी स्थित्या बनती है कि उस अवधी की समाप्ती के बाद ही शोधन यानि की राजवी का भुकतान किया जाता है लेकिन कई बार ऐसी भी स्थित्या बनती है कि उस अवधी की समाप्ती के पहले ही रिण पत्रों का भुकतान या शोधन करना पड़ता है तो दोनों ही स्थित्या बन सकती हैं अवधी के अधार पर अगर हम देखें तो निर्धारी तवधी के बाद भी शोधन हो सकता है और निर्धारी तवधी के पूरो भी शोधन हो सकता है यहां एक बात महतपूर होती है कि कमपनी शोधन करते समय अपने जो अंतर नियम है उनक का विशेज ध्यान रखती है दूसरी एक मत्रपूर्ण बात है कि इसका एक दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि लॉटरी के द्वारा रिंड पत्रों का शोधन किया जाता है इसको आगे हम और विस्तार्ट से पढ़ेंगे और उसके बाद एक तीसरी दर्शा ये भी बनती है क कंपनी स्वैम ही अपने रिंड पत्रों को खुले बजार में क्रै कर ले किस तरह से जब एक कंपनी अपने स्वैम के रिंड पत्रों को खुले बजार में क्रै कर लेती है तो क्या स्थिती होती है कब वो एक शोधन रिंड पत्रों के शोधन का ही रूप मान लिया जाता है इ यह राशी अब हाला कि अंतरनीमों को फॉलो करते हुए जो भी रिंपत्रों के शोधन की राशी नरधारित की जाती है वही राशी दिये होती है लेकिन भुक्तान का एक जो तरीका होता है उसमें कुछ अलग-अलग चीजी होती है जैसे कि या तो रिंपत्रों की पूरी कार सब्सक्राइब करना हो वैसे किया जा सकता है यहाँ पर अगर हम बात करे भुक्तान के हम तो एक चीज यह भी देखना होगा हम को कि इन रिंपत्रों का जो भुक्तान किया गया है वह अवदी की समापति के बाद यानि कि जब उनका निर्गमन किया गया था तो जो अवधी निर्धारित की गई थी उस अवधी की समापती के बाद शोधन किया जा रहा है या उससे पहले तो अगर अवधी की समापती के बाद अगर शोधन किया जा रहा है तो यहां पर हमको जब हमने निर्गमित किया था तो वहां पर दे राशी पर प्रीमियम और बट्टा की भी राशी उसमें हमने केल्कुलेट की है इस बात का हमको विशेज ध्यान रखना है कब शोधन के समय दूसरी किस्ति बनती है अगर अवधी के भीतर यानि की जो निर्धारित अवधी की गई थी वहां तक पहुंच नहीं पाए और उसके पहले ही रिन पत्रों का शोधन कर दिया गया तो ऐसी स्थिति में हमको क्या करना होता है कि वारशिक किस्त में शोधन किया जाता है ऐसी द को घ्रचので स्क्राइ na जरूरी होता है कि तीज बात किती के रिन पत्रों के शोधन के स्तरोथ क्या हो अब सिदे सरल्षब्दों में हमने समझ लिया है कि जो कमपनी ने लिया था आ है ऑफ उस लिंक召ाप स्काना है पैसा वापस करना है तो इसको सोर्स क्या हो पैसा कहां से कैसे पैसा लाकर वापस किया जाए उनको तो इस सम्मंद में यहां पर हम देखते हैं कि कंपनी इनके शोधन के लिए जिस धन की कंपनी को आवशक्ता होती है उसके लिए कंपनी के लिए किसी विसेश जो स्त्रोत होता है उसके लिए कोई वैधानिक नियम नहीं होता है कंपन अपनी पूंजी में से या नए अंश पत्र रेंट पत्र निर्गमित करके उनका शोधन कर सकती है विधिवार अगर हम पढ़े कि किस तरह से हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे कैसे हम जनरल एंट्री करेंगे तो कुछ बिंदो के अधार पर हम इसको समझेंगे जैसे सबसे पहला तो कंपनी नए अंश और रेंट पत्रों को निर्गमित करके शोधन कर सकती है अंशो को जब निर्गमित किया नए रेंट पत्रों को जब निर्गमित किया तो उनसे जो धन राशी प्राप्त हुई उसी राशी से पुराने रेंट पत्रों का शोधन यान भुक्तान किया ज तो संचिती में जो अमाउंट है लाब की जो राशी है उसमें से अगर वो परियाप्त राशी है तो उसमें से भुक्तान किया जा सकता है तीसरी एक बात आती है कि आधिक के विधी से सरप्लस अगर कुछ है उससे भुक्तान किया जा सकता है और चौथा जो है वो परिसंपत् कि कंपनी के पास अगर संपत्ति पैसे अगर नहीं है रिन पत्रों का शोधन के लिए रिन पत्रों को भुगतान करने के लिए तो परी संपत्तियों को बेच कर भी उससे प्राप्त राश्वी से भी रिन पत्रों का भुगतान किया जा सकता है तो यह तीन दशाएं थी जिनको की बहुत सावधानी से ध्यान में रखते हुए रिन पत्रों का शोधन किया जाता है अब आईए देखते हैं पहली कंडिशन जबकि अंशो और नए रिन पत्रों के निर्गमन से कंपनी पुराने जो रिन पत्र है उनका शोधन करती है यानि डेवेंचर होल्डर्स को उसके बात वो देखती है कि उसकी अधिकरित पुझी क्या है कितने अंशो के लिए वो आवेदन निर्गमित कर सकती है अगर कुछ अंशो को निर्गमित करती है रिन पत्रों को निर्गमित करती है और उन नए अंशो नए रिन पत्रों के निर्गमन से जो राशी उसको मिल जाता है तो इस कंडिशन में किस तरह की जनर्रल एंट्री की जाती है आए इस पर एक नज़र डाले कि रिण पत्रों का शोधन सम्मुल्य पर हो सकता है या प्रीमियम पर रिण पत्रों के शोधन के लेखांकन के प्रविस्टिया इस प्रकार होगी जब रिण पत्रों का शोधन सम्मुल्य पर किया जाए डेबेंचर अकाउंट डेबिट टु डेबेंचर होल्डर्स अकाउंट जब शोधन की राशी डेबेंचर होल्डर अकाउंट में ट्रांसपर की जाए डेबेंचर होल्डर अकाउंट डेबिट टु बैंक अकाउंट इस राशी को जब डेवेंचर होल्डर एकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा तो प्रविष्टी होगी डेवेंचर होल्डर एकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट जब debenture holders को payment किया जाएगा उस condition में entry होगी debenture holder account debit to bank account क्योंकि रिणपत्रों के शोधन पर जो लाव होता है वो पुझी का त्लाव होता है इसलिए रिणपत्रों के निर्गवण पर होने वाले जो कटोती होती है उसको अप्लिकेट करने के लिए इसका प्रयूक किया जाता है तो आपने देखा कि जब नए अंश पत्र या रिन पत्र जारी करके कमपनी रिन पत्र धारियों का भुक्तान करती है तो कौन-कौन से जनरल एंट्रिस होती है आए इस समझ में कुछ क्रियात्मक प्रश्णों को हल करें कई बार ऐसी दिशाय बनती है जबकि रिन पत्रों का पूंजी में से शोधन किया जाता है तो यह कौन सी दिशाय है जबकि रिन पत्रों का पूंजी में से शोधन किया जाता है और किस तरह से इसकी क्यालकुलेशन और इसको हम पंजिकरित करते हैं आए देखते है एक तो जैसे कि अभी हमने जनरल एंटरिस में देखा कि कब किस कंडिशन में हम शोधन कोश में हस्तांतरन करते हैं प्रॉफिट को लेकिन अगर पूंजी में से शोधन होता है तो हमको ये जो बैलन्स है शोधन कोश का उसको हस्तांतरित करने की आवशक्ता नहीं होती है और अगर ब चान रखे तो हम देखते हैं कि रिड़ पत्र का जो शोधन कोश है वो प्रारंब करने के पूर वही रिड़ पत्र की जो कुल निर्गमित की गई राशी है जितने के लिए वो डेवेंचर इशू किये जा सके चुके हैं उसका कम से कम 25 परसेंट जो भाग होता है 25 प्रतिश बन जाती है कि पूरिए कि πूरि राशी को 25 परसेंट तो पूर राशी को पूंजी में से शोधन कर पाना असंभखा हो जाता एक दूसरी स्ट्री ये बनती है कि रिण पत्रों का लाब में से भी शोधन किया जा सकता है कई बार लाब की राशी अधिक होती है आधिक जिसे हम कहते हैं वो एमाउंट अगर परियाप्त होती है तो उसमें से भी शोधन किया जा सकता है तो किस तरह की दिशाय बनती है इसमें जब हम रिण पत्र में से हम देखते हैं कि रिन की राशिक के पूरे 100 प्रतिशत के बराबर जो है वह लाभानी विभरन ये जिसे हम केते हैं लाभानी अप्रोप्रियेशन आकाउंट में यह पूरा का पूरा नया खाता खोल कर इसको हम रिन पत्र शोधन खाते को इसमें हस्तांतरित कर देते हैं अब इन आधार पर जो सेभी के जो दिशा निर्देश दिये गए हैं उनके आधार पर हम जो जनरल एंट्री करते हैं कितनी एमाउंट हमको शोधन कोश खाते में हस्तांतरित करनी है और किस तरह से उसको हमको पेमिंट करना है इस पूरी प्रक्रिया को समझने के लिए आई इसके करणा पर एक नजर डाले इस तनिष्क लिएमिक्टेट के पास चार लाख प्रतिशतThe Muslims के निए बखाया थे इनके शोधन के उद्धेश यहां हमारी जो फर्स्ट एंट्री होगी वो होगी छह लाग रुपय जो अप्लिकेशन वनी रिसीव होगा इस पर उसके लिए हम एंट्री करेंगे तो नॉर्मल जो हमारी एंट्री होती है वही होगी पर स्ट्री हो जाएगे बैंक अकाउंट डेबिट तो नाइन परसंट अप्लिकेशन एनलोट्मेंट एकाउंट एकाउंट और आप्लिकेशन मनी रिसीव के एंट्री करेंगे दूसरा जब हम इसको यह जो छह लाग हमको मिला है उसको जब हम डेबेंचर अकाउंट में ट्रा का payment हमको जब द्यू करना होगा तो उसके लिए हम एंट्रि करेंगे 10 % डेवेंचर account debit टू डेवेंचर hold के एकाउंट तो यहां पर यह जो चार लाक रुपय के लिए हैं उनकी चार लाक रुपय के यहां पर हम लिखेंगे और अब जबकि हम इन डेवेंचर होल्डर्स को इस चार लाख रुपय का पेमिंट करेंगे तो पेमिंट के लिए यहां हमारी जनरल एंट्री हो जाएगे डेवेंचर होल्डर अकाउंट डेविट टू बैंक अकाउंट पोड़ लाएंग प्रतिशत बट्टे पर निर्गमित किया किन्तों पांच वर्ष के अंत में पांच प्रतिशत प्रीमियम पर शोध्य थे रिडपत्रों के निर्गमन तथा शोधन दोनों के समय जनरल प्रविस्टियां कीजिए इस प्रेशन में दो कंडिशन हमको फॉलो करना है एक तो पर हमने इनको निर्गमित किया था तो उस कंडिशन में जैसे कि हमने पिछले अध्याय में देखा कि निर्गवन तो हमने बट्टे पर किया लेकिन शोधन के समय हमको प्रीमियम देना पड़ा वहां पर तो यहां पर एक लॉस बनता है हानी एक बंती है तो उसकी एंट्री जो होगी वह हो जाए कि bank account debit loss on issue of debenture account debit to 12% debenture account to premium of redemption of debenture account यहां हम narration लिख सकते है being the issue of debenture at 5% discount and redemption at 5% premium यहां हम amount किस प्रकार लिखेंगे यह ध्यान देते हैं तो bank के debit में हम वह amount लिखेंगे जो actual receive होने वाली amount है यानि कि total होना चाहिए 10,000 in 200 यानि 10,000 in 200 यानि 10,000 लेकिन क्योंकि इस पर 5% discount में यह receive हुआ है तो यह हो जाएगा 50,000 का discount और minus जब करेंगे तो bank में हम केवर 50,000 loss of issue of debenture में हम कैसी calculate करेंगे तो हम यहां पर देख रहे हैं कि discount जो था वो 50,000 था और रिडंप्शन जब हमने किया तो 5% premium फिर से 5% यानि कि 50,000 loss हुआ तो फुल मिलाकर 50,000 plus 50,000 वन लैक रुपिस जो है वो loss on issue of debenture के debit side में आएगा तो 12% debenture में हम लिखेंगे टोटल 10 लाग जितनी के उसके due amount थी और 2 premium of redemption of debenture में हमने calculate कि 50,000 premium उस amount को हम इसके सामने credit में लिखेंगे तो यह तो issue किया entry हो गई अब क्योंकि redemption भी करना है इंको यहां पर तो redemption के लिए हम entry करेंगे हाँ पर 12% debenture account debit premium on redemption of debenture account debit to debenture holder account being the amount due on redemption redemption पे जो due amount है उसके लिए हम आपर entry करेंगे तो हमने पहले भी देखा था कि 12% debenture है 10,000 debenture है एक debenture 100 रुपेस का है तो total 12% debenture account के debit में आएगा वो आएगा 10,000,000 premium हमने calculate कर लिया है 10,000,000 का 5% यानि के 50,000 और total जो debenture holders को due amount वो है 10,500,000 अब जब payment बनेगी debenture holders के लिए तो इसके लिए general entry हो जाएगी debenture holders account debit to bank account 10,500,000 B limited ने 100 रुपयवाले 10,000 रिणपत्र 10% बट्टे पर इस शर्त पर निर्गमित किये कि दो वर्ष के बाद ये रिणपत्र 10% premium पर शोधित किये जाएंगे इन रिणपत्रों के निर्गमन तथा दो वर्ष के समापती के बाद शोधन के लिए आवश्यक जनरल प्रविस्टियां कीजिए यहाँ पर हमको दो कंडिशन है हमारे पास एक तो on the date of issue क्या entry होगी वो हमको करना है और दो साल के बाद after two year जब शोधन की date बनती है तो वहाँ पर क्या entry होगी वो हमको यहाँ पर देखना है तो first जब issue हम वहाँ पर करेंगे तो यहाँ भी हमको यह देखना है कि एक तो discount पे issue किया गया है दूसरी बात discount पे issue और premium पे शोधन तो दोनों मिलाकर कुछ ने कुछ loss यहाँ पर आता है तो उसकी entry हमको करनी है तो यहाँ हमारी general entry हो जाएगी bank account debit, debenture discount account debit, loss on issue of debenture account debit to debenture account to premium on redemption of debenture account, तो bank account में हमको कौन से amount लिखनी है, 10,000 share है, 100 rupees का एक है, यानि 10 lakh होना चाहिए था, लेकिन क्योंकि इस पे 10% discount हो गया, 10 lakh में 10% यानि 1 lakh discount हम माइनस कर दिया, तो bank account के debit में 9 lakh लिखेंगे, discount हमने calculate कर लिया 1 lakh है, तो debenture discount account के debit में 1 lakh लिखेंगे, loss हमको calculate करना है, तो हमने एक तो देख लिया कि discount 1 lakh है, और क्योंकि दो वर्ष के बाद ये रिन पत्रत 10% premium पर शोधित किये जा रहे हैं, और discount को हमने already 1 lakh लिख चुके हैं, हम तो अब जोड की नहीं लिखेंगे, केवल premium के शोधन की जो amount है, premium पर शोधन वाली जो 1 lakh amount है, उस को हम ही आप पर अलग लिखेंगे, कई बार हम दोनों को जोड के भी लिखते है, loss on issue of debenture, उसमें हम discount और premium दोनों के amount को जोड के 2 lakh भी लिख सकते हैं, उसके बाद to debenture account, यानि कि यहाँ पर credit side में total amount जो वहाँ पर due होती है debentures पर 10 lakh, 10,200, 10 lakh वो हम लिखेंगे, और to premium on redemption of deb debenture यह हमने calculate किया, 10 lakh पर 10% premium, यानि कि वन लाइक है, वो हम credit side में लिखेंगे, narration हम लिख सकते हैं, यहाँ पर, being issue of 10,000 debenture at 10% discount and redemption of premium at 10%, अब 2 साल के बाद, जबकि इनका शोधन करना है, तो वहाँ पर जो हमारी entry होगी, वो एक तो payable amount, जो redemption की है, उस पर होगी, और एक पि करेंगे, उसके लिए होगी, तो यहाँ हमारी, क्योंकि हमने question में देखा है, कि यह जो redemption हो रहा है, वो 10% premium पे हो रहा है, तो यहाँ हमारी first entry हो जाएगी, वो होगी debenture account debit, premium on redemption of debenture account debit to debenture holder account, being amount payable on redemption, तो debenture account में हमने देखा, कि 10,000 debenture है, 100 रुपिस का एक है, तो debenture account के debit में हम 10,000,000 लिखेंगे, premium हमने calculate किया, 10,000,000 का 10% to 1,000,000 प्रीमियम आ जाएगा, और debenture holder account के credit में इसका जो total है, 10 plus 1, 11,000,000 वो हम लिखेंगे, अब क्योंकि payment जो made हो रही है, उसके लिए हमको entry करनी है, तो यह entry हमारी हो जाएगी, total 11,000,000 से, debenture holder account debit to bank account 11,000,000,000,000,000,000, रिन पत्रों के शोधन के लिए जारी सेवी के दिसानिर्दिश, debenture redemption reserve और DRR का निर्मान किवल गैर परिवर्तनी एवं अंश्रिता परिवर्तनी रिन पत्रों को किवल गैर परिवर्तनी हिस्से के लिए ही किया जाना आवश्यक है, दूसरा, शोधन प्रारंब करने से पहल रिन पत्रों के कोल राशी के कम से कम 25 प्रतिशत के बराबर DRR बनाया जाएगा, तीसरा, DRR का निर्मान केवल चालों और्ट के लाभों में से ही किया जाएगा, इस नियम के अनुसार कुछ विशेश कमपणियों पर रिन पत्र शोधन कोश का निर्मान करना आवश्यक नहीं है, DRR का प्रतिशत रिन पत्रों के मुल्ले के 50 प्रतिशत से 25 प्रतिशत कर दिया गया है, कमपनी को रिन पत्रों के शोधन के लिए रिन पत्र शोधन कोश बनाना चाहिए, इस संबंध में शर्ते नियम न लिखी थे, पहला, भारत में रिजर्व बैंक ओफ इंडिया द्वारा नियंत्रि समस्त वित्तिए संस्थाएं, सार्वजनिक एवं निजी रूप से दिये गया है रिन DRR का प्रतिशत निल होगा, दूसरा, बैंकिंग कंपणी सार्वजनिक और निजी रूप से दिये गया है रिन पत्र DRR का प्रतिशत निल, तीसरा, गैर बैंकिंग वित्तिए कंपणी एवं अन्य वित्तिए संस्थाएं उधारण के लिए LIC of India, UTI, एक्सेप्टरा, सार्वजनिक रूप से निर्गमित रिण पत्र निजी रूप से दिये गया है रिन पत्र में DRR का प्रतिशत प्रतिशत होगा, चौथा अन्य कंपनी उत्पादक एवं इंफ्रस्ट्रक्ट्चर लिस्टेट और अन्यस्टेट में सार्वजनिक एवं निजी रूप से दिये गया रिंट पत्र जैसे भी ओ डी आर आर का प्रतिशक पत्चिस होगा